I welcome all of you on GateRockers channel. इस वीडियो में मैं bpsc AE के लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए उसको डिस्कस करूंगा। यह वीडियो मैकेनिकल और सिविल दोनों के लिए हेल्पफुल होंगे। सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन देता हूं। मेरा नाम Rajeev Kumar Singh है। मैंने bpsc AE mechanical में रैंक 10 सिक्योर किया हूं। मैंने अपनी mechanical engineering nit Jamshedpur से 2017 में कंप्लीट की। मेरी प्लेसमेंट Tata Motors में हुई थी। वहां मैंने 6 मंथ जॉब की, बट मेरा अल्टीमेट एम था कोई गवर्नमेंट सर्विस को ज्वाइन करना, जिसके कारण मैंने फरवरी 2018 में जॉब को क्विट कर दिया और दिल्ली में जाके 1 ईयर coaching की और उस 1 ईयर मैंने बहुत ही मेहनत किया। बट अनफॉर्चुनेटली गेट 2019 में मेरी रैंक अराउंड 1800 आई, जिसके कारण मेरा कोई पीएसयू में सिलेक्शन नहीं हो पाया। वहीं मैं ईएससी की प्रीलिम्स भी क्वालिफाई नहीं कर पाया। बट मैं अपना होप लूज नहीं किया, मैंने अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखा और जितने भी पीएसयू अपना एग्जाम कंडक्ट किए like BHEL, DRDO, SJVN, OIL INDIA and BARC, ये सारे एग्जाम्स मैंने दिए और सारे एग्जाम्स के रिटन क्वालिफाई भी किए। बट अनफॉर्चुनेटली किसी के भी फाइनल लिस्ट में मैं नहीं आ पाया। बट मैंने फिर से अपनी होप लूज नहीं की और अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखा और इस साल मैंने फाइनली bpsc AE में रैंक 10 सिक्योर किया और ईएससी की प्रीलिम्स भी क्वालिफाई किया हूँ। ISRO के आरएससी एग्जाम होता है, उसमें भी मेरी रिजल्ट आई है और ISRO का मैकेनिकल साइंटिस्ट का जो एग्जाम होता है उसमें भी मैं क्वालिफाई किया हूँ। तो इससे मैं ये इन्फर करना चाहता हूँ कि जितने भी मेरे फ्रेंड्स आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको हो सकता है 2 साल लगे, हो सकता है 3 साल लगे आपको सक्सेस पाने में, बट आप कंसिस्टेंटली वर्क करोगे तो मैं आपको ये गारंटी से बोल सकता हूं कि आप सर्टेनली एक दिन सक्सेस को अचीव करोगे। सो स्टार्ट करते हैं कि bpsc AE के लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। जैसा कि आप सब भी जानते हैं कि bpsc AE ने अब पैटर्न चेंज कर दिया है। इससे पहले उसका प्रीलिम्स हुआ करता था, मेंस हुआ करता था, मेंस में ऑब्जेक्टिव पेपर होते थे, सब्जेक्टिव पेपर होते थे एंड then interview होता था। बट अब क्या कर दिया गया है कि जो bpsc AE का एग्जाम होगा वो सिंगल टीयर होगा, मतलब एक ही लेवल में एग्जाम होंगे और उसमें टोटल 6 पेपर होंगे। उसमें से 2 पेपर जो होंगे वो क्वालिफाइंग नेचर के होंगे। मतलब कि अगर 6 पेपर देखें तो कौन कौन से पेपर है, एक जनरल हिंदी है और एक जनरल इंग्लिश है। ये दोनों 100-100 नंबर के होंगे, एक एक घंटे के होंगे और इसमें आपको 30% मार्क्स लाने होंगे, तभी आपके नेक्स्ट पेपर जो बचे हुए पेपर है वो चेक होंगे। अदरवाइज अगर आप 30% मार्क्स नहीं सिक्योर करते हैं तो आपके नेक्स्ट पेपर चेंज, चेक नहीं होंगे।
तो इसके लिए कोई आपको स्पेशल स्टडी करने की जरूरत नहीं है। आप एग्जाम से तीन चार दिन पहले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को देख के जाएं। मैं आपको गारंटी से बोल सकता हूं कि आपने हिंदी अगर कभी भी प्राइमरी लेवल में स्कूल में आपने हिंदी पढ़ी है और इंग्लिश पढ़ी है तो आ, आप हिंदी और इंग्लिश में आराम से थर्टी परसेंट मार्क्स ला लेंगे। नेक्स्ट पेपर की बात करते हैं तो नेक्स्ट पेपर आपका जनरल स्टडीज है। जनरल स्टडीज के लिए आपको बहुत सारे वैरायटी ऑफ सिलेबस को कंप्लीट करना पड़ेगा। हिस्ट्री हुआ, पॉलिटी हुआ, इकोनॉमी हुआ, करंट अफेयर्स जो मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चंस आते हैं, अवार्ड हुआ, तो जनरल साइंस हुआ, इन सभी के लिए मैं बोलूंगा कि जो सोर्स, बेस्ट सोर्स अवेलेबल है मेरे अकॉर्डिंग वो है सौरभ पांडे सर का लेक्चर्स जो कि अनअकैडमी में अवेलेबल है। सौरभ पांडे सर जो कि एक्स मेड इजी फैकल्टी हैं, वो जनरल स्टडीज पढ़ाते हैं। उनकी लेक्चर्स मैं बोलूंगा कि वो बहुत ही हेल्पफुल होंगे जीएस की प्रिपरेशन के लिए। नेक्स्ट अगर बात करें जनरल इंजीनियरिंग साइंस की, तो जनरल इंजीनियरिंग साइंस अगर आप मैकेनिकल से हैं तो जनरल इंजीनियरिंग साइंस के जो sixty percent of the questions होंगे वो आपके ब्रांच से रहेंगे। अगर मैकेनिकल से हैं तो मैकेनिकल से रहेंगे और अगर सिविल से हैं तो around sixty percent of the question civil से होंगे और twenty percent of the questions around civil से होंगे जो कि कोर सिविल से होगा। लाइक सर्वेइंग और बिल्डिंग मटेरियल से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं सिविल के। अगर दस क्वेश्चन आ रहे हैं तो मैं बोलूंगा कि सात क्वेश्चन या छह क्वेश्चन ये यही दोनों टॉपिक से आता है। तो अगर आप चाहते हैं कि ये दोनों टॉपिक का मैं वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं इसका वीडियो बना दूंगा जो कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। और twenty percent of the questions around electrical से आएंगे। तो मैंने इलेक्ट्रिकल के लिए कुछ स्पेशल तैयारी नहीं की थी, मैंने प्रीवियस ईयर को एनालाइज किया था और उसमें जितने टॉपिक मेरे को मिले, लाइक ट्रांसफार्मर मिल गया मान लीजिए, तो मैंने ट्रांसफार्मर के क्या क्या पार्ट होते हैं, वोल्टेज और नंबर ऑफ टर्न्स में क्या रिलेशन होता है, ये सारे मैंने उनके बेसिक कॉन्सेप्ट को मैंने स्टडी कर लिया कि हाँ इसको इस इस टॉपिक से अगर क्वेश्चन आ रहा है तो इस टॉपिक से बेसिक बेसिक चीज कवर कर लिया जाए, सो that कि अगर उससे फिर से पूछे तो मैं उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकूं। अगर आप ऐसा कर लेंगे तो मैं आपको ये एश्योर कर सकता हूं कि दस में से एटलीस्ट पांच से छह क्वेश्चन आराम से आप कर ले जाओगे। तो सिविल के लिए हो गया। सिविल को सर्वेइंग और बिल्डिंग मटेरियल कर लेना है, इलेक्ट्रिकल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेना है और अपना ब्रांच को तो आपको खुद से पढ़ना ही है। अगर सिविल के लिए बात करें तो सिविल में क्या होगा कि sixty percent of the question civil से आएंगे, ट्वेंटी परसेंट अराउंड मैकेनिकल से आएंगे, ट्वेंटी परसेंट अराउंड इलेक्ट्रिकल से आएंगे। तो उनके मैकेनिकल के लिए आपको चाहिए कि बेसिक थर्मोडायनेमिक्स को आप पढ़ लीजिए, कौन सा प्रोसेस क्या होता है, कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस को क्या बोलते हैं, वर्क डन का क्या फॉर्मूला होता है अलग अलग प्रोसेसेस में, कितनी टोटल साइकिल्स हैं, like dual cycle, diesel cycle, Otto cycle, Joule cycle, Brayton cycle, ये सारे साइकिल्स को आपको पढ़ना पड़ेगा।
क्योंकि साइकिल से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, कार्नर साइकिल, तो सारा साइकिल्स को आपको बेसिक थर्मोडायनेमिक्स में कवर करना होगा। अगर आप ये कर ले जाएंगे तो आपकी मैकेनिकल से जो भी क्वेश्चंस आएंगे बेसिक क्वेश्चन वो आराम से आप कर लोगे। और हीट ट्रांसफर के थोड़े थोड़े क्वेश्चन होते हैं, जो कि आप हीट ट्रांसफर के कंडक्शन क्या होता है, कंडक्शन में फूरियर्स लॉ क्या होता है, कन्वेक्शन होता है, कन्वेक्शन में न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग क्या होता है, रेडिएशन होता है, रेडिएशन में स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ क्या होता है, ये सारे आपको पता होना चाहिए। बेसिक कॉन्सेप्ट जो भी हीट ट्रांसफर और थर्मोडायनेमिक्स के हैं वो अगर आप पढ़ ले जाएंगे तो आराम से आप 10 क्वेश्चन में से 7 से 8 क्वेश्चन कर लेंगे। वहीं इलेक्ट्रिकल के लिए जो मैकेनिकल के लिए मैं बोला कि जो स्ट्रैटेजी होनी चाहिए वही आप लोग के लिए भी होनी चाहिए। नेक्स्ट पेपर बात करते हैं तो वो आपके दो पेपर जो होंगे वो आपके रिस्पेक्टिव ब्रांच से होंगे। अगर आप मैकेनिकल से हैं तो मैकेनिकल के दो पेपर होंगे और अगर आप सिविल के हैं तो सिविल से दो पेपर होंगे। तो मैकेनिकल के लिए मैं ये सजेस्ट करूंगा कि एक यूथ कंपटीशन टाइम्स की एक बुक आती है ऑब्जेक्टिव की मैकेनिकल की, जिसमें कि जितने भी बहुत सारे एग्जाम्स हैं उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को दिया गया है। हाँ, उसमें बहुत सारे आंसर की भी गलत हैं, तो उनका अगर आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं 3 से 4 बार तो मैं आपको ये बोल सकता हूं कि जितने भी पीएसयू अपना अपना एग्जाम कंडक्ट करते हैं या जितने भी स्टेट सर्विसेज के एग्जाम होंगे टेक्निकल फील्ड में, वो आराम से आप कर ले जाओगे क्वेश्चंस को, क्योंकि इसमें बहुत सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं जो कि बहुत सारे पीएससी में पूछे गए हैं। तो अगर उन क्वेश्चंस को आप कर लोगे तो उसी का क्वेश्चन का रिपीटेशन होता है अलग अलग एग्जाम्स में। तो इसी कारण बोलूंगा मैकेनिकल के लिए आप यूथ कंपटीशन टाइम्स की जो मैकेनिकल की ऑब्जेक्टिव बुक है उसको आप 2 से 3 बार बना लें, आपको बहुत ही अच्छा सफलता मिलेगी इस मैकेनिकल सब्जेक्ट के लिए। वहीं बात करें अगर सिविल के लिए तो सिविल के लिए आप लोग सबको ही जानते होंगे गुप्ता एंड गुप्ता की एक बुक आती है ऑब्जेक्टिव, अगर आप उसको कंप्लीट कर लें तो बीपीएससी में तो जहां तक मेरे को पता है उसी से डायरेक्ट क्वेश्चन उठा के दे दिया जाता है। तो और सारे एग्जाम्स में भी यही हाल है कि गुप्ता एंड गुप्ता से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, डाटा सेम के साथ आता है बहुत सारे। तो अगर आप गुप्ता एंड गुप्ता बना लेंगे तो आप सिविल इंजीनियरिंग में बहुत ही कंफर्टेबल हो जाएंगे उसके एग्जाम्स को लिखने के लिए। तो ये रहे रिटन के कि रिटन की क्या क्या सोर्सेस होना चाहिए और क्या क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए प्रिपरेशन के लिए। तो टोटल मार्क्स कितने हो गए आपके? जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश के मार्क्स तो ऐड नहीं होंगे। एक जनरल साइंस का 100 नंबर का होगा, 1 घंटा का पेपर होगा। जन, जनरल स्टडीज का पेपर होगा वो आपका 1 घंटा का होगा, 100 नंबर का होगा, और दो आपके टेक्निकल पेपर होंगे 100 100 नंबर के एक एक घंटा के। तो टोटल आपके रिटर्न के मार्क्स जो हो गए वो 400 हो गए। और इंटरव्यू मोस्ट प्रोबेबली 100 नंबर का ही होगा। तो इंटरव्यू के लिए आप बेसिक पढ़ के जाएंगे, क्योंकि इंटरव्यू का क्वेश्चंस आपको पता नहीं होता है क्या पूछ दिया जाएगा। जैसे कि मैं अपना मैकेनिकल का इंटरव्यू का अगर एक्सपीरियंस शेयर करूं तो मेरे से पूछ दिया गया कि आप कर्व बीम का कैसे डिजाइन करोगे। तो कर्व बीम का अपने सिलेबस में है नहीं कर्व बीम का डिजाइन, तो मैंने बोला कि सर कर्व बीम को डिजाइन करने का हमने नहीं पढ़ा है। तो उन्होंने बोला ठीक है, नहीं पढ़ा है तो रहने दो, नहीं बताया मैंने। वैसे ही एक क्वेश्चन मेरे से पूछ दिया गया विंड टनल। अब विंड टनल का मेरे को उस समय at the at that time मेरे को पता नहीं चला कि विंड टनल एक्चुअली होता क्या है, मेरे को नहीं पता चला। तो मैंने बोल दिया कि सर I don't know. उसके बाद से मेरे से कास्टिंग से क्वेश्चन पूछे गए, कास्टिंग से पाँच छः क्वेश्चन पूछे गए, वो मैंने बताया। फिर थर्मोडायनेमिक्स और अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स से अराउंड फाइव टू सिक्स क्वेश्चन पूछे गए, वो मैंने बताया। फिर जॉब एक्सपीरियंस से क्वेश्चन पूछे गए, वो मैंने बताया। तो आप ये नहीं टारगेट कर सकते कि हाँ नहीं ये यही क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्योंकि मैंने ये नहीं, मैं, उन्होंने पूछा कि आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, मैंने बोला fluid mechanics, heat transfer, thermodynamics. तो उन्होंने फ्लूइड मैकेनिक्स से सबसे पहला क्वेश्चन विंड टनल ही पूछ दिया और पहले क्वेश्चन में मेरे को बोलना पड़ा कि सर विंड टनल के बारे में मैं ज़्यादा नहीं जानता हूँ। वैसे ही स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल भी मैंने फेवरेट सब्जेक्ट बोला, वहां से भी उन्होंने एक ही क्वेश्चन पूछा, वो भी पूछा डिजाइन ऑफ कर्व बीम, जो कि मेरे को नहीं पता था। तो आप कोई टॉपिक को फोकस नहीं करके जा सकते कि उसी से आपको पूछा जाएगा। आपको इंटरव्यू में हमेशा आपको मतलब नए क्वेश्चंस के लिए रेडी रहना पड़ेगा, क्योंकि उनको जो मन में आएगा वो पूछ देंगे आपसे। तो इंटरव्यू आप बेसिक तैयारी करके जा सकते हैं, जितने भी बेसिक डेफिनेशंस हैं, जितने भी बेसिक आंसर्स हैं, उनको आप तैयारी करके जाइए। और आप अपने जो भी सिटीज में रहते हैं उसके बारे में पढ़ के जाइए, आप आपकी कॉलेज जो सिटी में है उसके बारे में पढ़ के जाइए, कॉलेज के डायरेक्टर कौन है, कॉलेज के डीन कौन है, कॉलेज में कितनी ब्रांचेज हैं, कितनी, कब कॉलेज कब इस्टेब्लिश्ड हुआ था, ये सब पढ़ के जाइए। और अगर आपकी जॉब की एक्सपीरियंस है तो जॉब की एक्सपीरियंस के बारे में देख के जाइए, क्योंकि वो सारे क्वेश्चंस वो लोग पूछ सकते हैं। जैसा कि मेरे से पूछा गया था जॉब एक्सपीरियंस में, जॉब एक्सपीरियंस के बारे में पूछा गया, मेरे सैलरी के बारे में पूछा गया, क्यों मैंने छोड़ा, ये सारे क्वेश्चंस थे इंटरव्यू के। तो होप कि ये वीडियो आप सभी को हेल्प करेगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं मैकेनिकल इंटरव्यू के लिए वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करने के लिए हमेशा रेडी रहूँगा। Thank you for watching my video.